हेलो दोस्तो मैं हूँ रजट आप सभी को मेरा और आपका YouTube चैनल इंटेनेट की गया में बहुत-बहुत सुक्रिया दोस्तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कंपीटर क्या है और इसके लिए क्या-क्या डिवाइस को ज़रूरत बढ़ती है कंपीटर है कंपीटर होने के लिए इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वालों तो वीडियो को आँ तक देखिए दोस्तों आप लोगों को तो पता ही होगा कि आज-काल कंपीटर का इस्तिमाल कितना ज़्यादा लोग कर रहे हैं पहले कर जो काम इंसान हाद पे करते था वही आज काम कंपीटर के मदद से क्या जा रहा है सबसे बड़े वज़ए यह समय की बहुत बच्चत हो रहा है और इसके साथा काम भी बहुत जल्दी हो रहा है यही है वज़ए जिसके लिए बहुत से काम ऐसे ही जो की कंपीटर मदद से क्या जा रहा है लेकिन दुख के यह भी है कि आज के जमाने में बहुत से ऐसी लोग है जो कंप्यटर चलाने नहीं आता हैं और हम मैंसे बहुत से लोग पूछते हैं कि कंप्यटर चला रहे हैं तो कैसे चला है इसलिए मैं इस वीडियो को आपके पास लेकर आया हूं ताकि कुछ तो बेसिक नॉलेज आप के बेसिक नॉलेज तो पतावना बहुत ही ज़रूरी है कभी-कभी तो आपको इंटर्विव में ऐसा भी पुछा भी नहीं जाता है कि आपको कंप्पीटर चलाना आता है कि नहीं सिधा जाकि कंप्पीटर लेब में बैटा देता है और आपको टाइपिंग स्पीड चेक करव रहता कि कंपीटर क्या है what is computer तो मैं आपको बता देता हूं आपको क्लेर कर देता हूं computer is an electronic device which convert data into information that is called computer तो यह था definition of computer अभी में बात करहाए उसका मेनिंग क्या है, कम्पीटर का मेनिंग क्या है, P stand for commonly, O stand for affected, M stand for machine, P stand for particular, U stand for used for, T stand for trade, E stand for education, R stand for research. यदि पूरी तरह से कम्पीटर का मीनिंग हम बोलेंगे, तो हम commonly operated machine, particularly used for trade, education and research. इसको हम हिंदी में यदि हम बताएंगे, तो सामनिय रूप से काम करने वाले machine, जो business रूप से काम में आती है, शेक्षा में, अन्य साधरन कारियों में. यही था कुछ जो इसका मेनिक था, जो कम्पीटर का, इसको में क्या बोला जाता है, उसकी कुछ आपको max plan कर लिया है. अ कम्पीटर कभी भी यूज होता तो उसके लिए एक input device चाहिए, और processing होता है, इसके बाद output होता है. यही तिन device, complete computer के अंदर यही तिन device रहती है. तो सबसे पहले input device क्या है? दोस्तों, for example, मैं आपको बताने चाहता हूँ कि कोई बंदा आपको पूछ लिया, आपका नाम क्या है? तो दोस्तों, आपको समझ, सबसे पहले तो उसका answer देने के लिए ध्यान से उसको सुनना है, वो क्या बोल रहा है? आपका नाम क्या है? बा आती है, computer पूरी computer ठीक इसी तरह काम करती है, input device होती है, processing होती है, बाद में output, लेकिन मैं आपको input device के बहुत सारे है, keyboard है, mouse है, joystick है, scanner है, barcode है, optical characters recognized है, optical mark recognition, microphone, बहुत सारे input device है, लेकिन मैं उतना सब आज नहीं बताने वाला हूँ, सिर्फ आपको कुछ basic ज्यान कर या आपक Keywords, जो से Keywords ऐसा है, जो Key है, computer की Key है, और Keywords आपके computer की बहुत ही जल्वी पार्स है, बीना Keywords से आप computer ऑपरेट ही नहीं कर सकते, Keywords के मदद से आप computer का operating कर सकते, बहुत सारे ऐसे काम जो Keywords से operating किया जाता है, यदि आपके पास अच्छे typing speed है, तो आपको जरूर जाब मिलना बहुत ही आसान हो जाएगा, इसके लिए मैं next वीडियो में आने वाले दिनों में मैं बताऊंगा typing speed कैसे बनाए, अपना typing speed कैसे बढ़ा है, इसके लिए में एक separate video बनाऊगा, जो आप अपने typing speed को बढ़ा सकते हैं, कुछ tips है, कुछ trick है, जिसके मदद से आप अपना typing speed को बढ़ा सकते हैं, तो बात कहता है keyword, basically keyword type का function रहता है, सबसे पहला function तो alphabet, जो a to z, और दूसरा जो number, जो numbers, यानि कि 0 से लेके 9 तक जो numbers है, वो keywords का अंदर रहता है, और तीसरा जो काम है, कुछ keywords है, जो window का है, key है, alt है, control है, number lock है, ऐसे बहुत सारे special keywords है, कुछ ऐसा special button है, जिससे हम use करते हैं, और चोथा में हम बात करेंगा, तो function की, function यानि कि F1 लेके F12 तक जो भी function रहता है, बहुत सारे उसकी काम आती ह जब हम operating करता है, यह computer को, तो यह function की, यह special keys, और यह numbers, यह type of keys, alphabetical, यह सभी सभी तरह को आपको एक keywords के अंदर देखने को मिल, दोस्तों, computer operating करने के लिए mouse भी इस्तिमाल किया जाता है, वैसे हम अपने computer को बीना mouse से भी operating कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए बहुत ही time आपको ज आप mouse उसमें add करता है, तो उसकी बहुत ही time आपको budget हो जाएगी, इसलिए ज्याद है तो लोग mouse use करते हैं, लेकिन basically mouse का काम क्या है, कि किसी भी device को point out करना है, वो इसके साथ drag and drop भी कर सकते हैं mouse के इस्तिमाल से, यह terms है mouse के काम, यह basic काम जो mouse करता है, basically three type of mouse देखने को मिलता है, जो optical mouse देखने को मिलता है, और इसके साथ जो track and ball, track ball mouse, आप देखे हैं, उनके mouse के backside एक ball type कर रहता है, जिसमें आप track कर सकते हैं, और थार में बत बताएंगा है, कि wireless mouse अभी तो निकल चुका है, wireless mouse बीना cable connection से, आप अभी mouse को drag and drop कर सकते हैं, और किसी भी device को आप किसी भी इसकी डिवाइस जो basic knowledge था, तो बात करते हैं, आप दोस्तों की प्रोसेसिंग देख लिया, अभी हम चलेंगे processing device का, दोस्तों processing device में सबसे पहले आता है CPU, यानि के central processing unity, इसको हम लोग कभी-कभी इसके तो computer के brand भी कहा जाता है, सबसे पहले CPU के अंदर बहुत सारे चीजों स से लेके complete CPU बोला जाता है, जैसी power supply होता है, cards रहता है, motherboard CPU के अंदर रहता है, hard drive रहता है, CD रहता है, ROM रहता है, drive रहता है, यह सभी को लेके CPU को बोला जाता है, जिसमें से बहुत सी device different type का है, जो मैं आपको नहीं बताने वाला है, सिर्फ आपको बताने वाला है, इतना है कि आपको control हो जाए, तो दोस्तों यही था कुछ basic जो processing काम करते हैं, इसके अंदर supply रहता है, cards रहता है, motherboard रहता है, बहुत सार चीज रहता है, तो अभी बात काते हैं, दोस्तों, आपको device में मैं ले लिया है, printer को सबसे पहले ले लिया, क्योंकि बहुत से काम में आते हैं, हला आप से printer के help से आप उसको निकल सकता है, यही है, बहुत ही अच्छे चीज है, जो आप basic knowledge भी करना, उसके लिए printer connection करना, USB cable के थोस से आप CPU में connection ले ले लेना, और आप उसमें print out कर लेना, उसके लिए normal safe for size paper या 5 size, आप किसी भी size depend अपन आपका printer, यदि आपका printer छोटा है, इस वीडियो में बस इतना ही और आने वाले वीडियो के देखने के लिए हमारे और आपका YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और फिर मिलेंगे अगले वीडियो के सब, तब तक के लिए, गुडबाई